चुनाव नतीजे 3 दिसंबर को सामने आने हैं पर अब मतगन्ना की तारीक को लेकर भी राजनीती तेज हो गई है नरेला से आजाद समाज पार्टी के प्रत्याशी शमसुल हसन ने मांग की है कि चुनाव की तारीक को एक दिन आगे बढ़ाया जाए शमसुल हसन का कहना है कि 3 दिसंबर को भोपाल गैस कांट की बरसी है ऐसे में नतीजे उस दिन नहीं आना चाहिए जहां प्रदेश की जंता को चुनाव नतीजों का बेसबरी से इंतिजार है तो वही नरेला विधान सभा से आजाद समाज पार्टी के प्रत्याशी शमसुल हसन ने चुनाव आयोक से मतगर्णा की तारीख एक दिन आगे खिसकाने की मांगी है शमसुल हसन का कहना है कि 3 दिसंबर को भोपाल गैस कांट की बरसी है जिसको लेकर मध्यप्रदेश सहित देश दुनिया में कई श्रद्धान जली सभाओं का आयोजन होता है ऐसे में मतगर्णा की तारीखों को एक हम जिसको याद करके जी अगे एक प्रदेश मर्वाचन के कि अधिलम एक दिल बसबूर बसुड़ेश में मर्वाचन का एक दिन बढ़ाया गही है हम जडिए में नहीं पुरा जुनिया में कुझ अब दिम्रवाचते नहीं करते अगंदिए लुपें इसको तफाल बढ़ाया जाए जाए कि तरके हम लोग सर्दाजाल पर्गिफ करते हैं उसको आजडिया जिए हम लुपते हैं जो इसको तफाल गड़ायागा है जिसेरी चे आप देख रहे हैं डखल्यूर